दोस्तों, चाँद सितारों को छूने की तमन्ना तो सभी के दिलों में होती है, पर जिस ग्रह, जिस प्लेनेट पे अपन लोग ऑलरेडी रह रहे हैं, तो आखिर हम लोग इस प्लेनेट को कितना जानते हैं? तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं उन्हीं सब fact के बारे में, उन्हीं सब इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेशन के बारे में बताने की कोशिश करूँगा। तो दोस्तों, मैं मोहित पारिक आप सभी प्यारे प्यारे लोगों का यहाँ welcome करता हूँ Singhkori Education के Platform पे। तो चलिए दोस्तों, हम लोग यहाँ शुरू करते हैं। तो ये सबसे पहली बात जो कि सभी के लोगों के दिमाग में आती है, वो बात यह है कि पृथ्वी पर जीवन की शुरुआत आखिर कैसे हुई। कई लोगों का ये मानना है कि जो ह्यूमंस हैं वो दरअसल aliens हैं, मतलब वो किसी दूसरे प्लेनेट से यहां पर आकर के बसे हैं। पर दोस्तों, यहां पर fact दरअसल ये है कि earth पर जो जीवन की जो शुरुआत जिस तरीके से की गई है, तो दोस्तों वो उन्हीं मॉलिक्यूल्स से मिलकर के की गई है जो मॉलिक्यूल्स earth के शुरुआत में यहां पर मौजूद थे, और उनमें भी खास तौर से वो मॉलिक्यूल्स जो कि अपने जैसे और मॉलिक्यूल्स को रीडेवलप कर सकते थे, जैसे कि आपका और मेरा, अपन सभी का डीएनए। अब दोस्तों, जो दूसरी इंटरेस्टिंग जानकारी जो हमें जानने को मिलती है वो है earth पर एक दिन का टाइम। दोस्तों, अगर कोई अभी आप लोगों से पूछे कि एक दिन में आखिर कितने घंटे होते हैं, तो जनरल आप लोगों का जवाब होगा 24 घंटे। पर दोस्तों, एक दिन का जो ये टाइम पीरियड है ये शुरुआत से ऐसा नहीं था। बात दरअसल ऐसी है कि शुरुआती दिनों में जो चंद्रमा था वो पृथ्वी के थोड़ा सा पास था, जिस वजह से earth के जो घूमने की जो स्पीड थी वो थोड़ी सी ज्यादा थी। तो दोस्तों, शुरुआती दिनों में जो earth पर एक दिन का जो टाइम था वो लगभग था 6 घंटे का। पर दोस्तों, यहां fact दरअसल ये है कि जो चंद्रमा है वो एक साल में earth से 3 सेंटीमीटर दूर जा रहा है, जिस वजह से earth पर जो घूमने की जो स्पीड है वो अपने पास में कम हो रही है। और हां दोस्तों, इस चीज को अकर करने में बहुत बहुत ही ज्यादा लंबे टाइम का वक्त लगता है। कहने का मतलब ये चीज की पूरी पूरी संभावना है कि कुछ करोड़ों साल बाद जो earth पर एक दिन का जो टाइम है वो 24 घंटे से भी थोड़ा सा ज्यादा बढ़ सकता है। अब जो अगली बात मैं यहां पर बताना चाहता हूं वो है जी earth पर टेम्परेचर। आप लोगों को सभी को पता है कि earth पर जो एनर्जी का जो नेचुरल जो सोर्स है वो है अपनी सनलाइट। तो दरअसल बात ऐसी है कि कुछ करोड़ों साल बाद जब सन अपनी इंटेंसिटी का, अपनी लेटेस्ट इंटेंसिटी के 10% ज्यादा से चमकने लगेगा, तो जी आज से लगभग 400 करोड़ साल बाद earth के ऊपर जितने भी ओशियंस हैं, जितने भी यहां पर महासागर हैं, उन सभी का जो पानी है वो कंप्लीटली वेपोरेट हो जाएगा। और दोस्तों, अगर यही प्रोसेस एज इट इज चलता रहा तो दोस्तों आज से लगभग लगभग 700 या 800 करोड़ साल बाद पृथ्वी की भी दशा वैसी ही होने वाली है जैसे कि आज की डेट में मंगल ग्रह की है। कुल मिलाकर के आज से लगभग 800 करोड़ के साल बाद earth भी एक तरीके से सुनसान, वीरान रेगिस्तान की तरह ही दिखने लगेगी।
दोस्तों, अगर आप लोगों से अर्थ पर सबसे ऊंची पर्वत जो है चोटी की अगर ऊंचाई पूछी जाए या उसका नाम पूछा जाए तो आपके दिमाग में एक ही चीज आती है, वो है माउंट एवरेस्ट। तो दोस्तों, दरअसल यहां पर बात ऐसी है कि जो भी पहाड़ वगैरह, जो भी ऊंची चोटियां जो होती है, उनकी ऊंचाई वो मापी जाती है समुद्र के लेवल से। तो दोस्तों, अगर कैसा हो कि ये जो ऊंचाइयां हैं अगर समुद्र के जल स्तर से नहीं माप करके अगर अपन लोग पृथ्वी के केंद्र से मापे तो दोस्तों अगर पृथ्वी के केंद्र से अगर किसी पर्वत चोटी की ऊंचाई मापी जाए तो दोस्तों वो सबसे ज्यादा आने वाली है माउंट चिकारो की। जी हां दोस्तों, जो माउंट चिकारो जो पर्वत श्रृंखलाएं हैं उनकी जो ऊंचाई है पृथ्वी के सेंटर से सबसे ज्यादा है। अब यहीं पर एक और बड़ा ही मजेदार सा इंटरेस्टिंग सा fact निकल के आता है जो कि जो है पृथ्वी की ग्रेविटी के बारे में। तो दोस्तों यहां पर बात कुछ ऐसी है कि जो अपनी अर्थ है इसके ऊपर जो सरफेस पर जो ग्रेविटेशन एक्सेलरेशन है यानी कि गुरुत्वाकर्षण त्वरण है वो सभी जगह पर एक जैसा नहीं है, क्योंकि जिस तरीके से लोकेशन को चेंज करते हैं उसी तरीके से ग्रेविटेशन एक्सेलरेशन की वैल्यू में भी थोड़ा बहुत चेंज आता है। लेकिन दोस्तों कनाडा में जो एक जगह है जो है अर्डसन, वहां पर जो अर्थ की ग्रेविटेशन एक्सेलरेशन में बहुत ज्यादा चेंज आता है। कहने का मतलब अगर आप लोग उस जगह पर जाकर एक बॉल को सिंपल सा ड्रॉप करते हैं तो दोस्तों नीचे गिरने की बजाय बल्कि वहां पर थोड़ा सा जमीन से ऊपर उठ जाती है। तो दोस्तों अब मैं यहां पे बात करूंगा अर्थ से जुड़े हुए सबसे मजेदार fact के बारे में। अगर आज की डेट में आप लोगों से पूछा जाए कि अर्थ के ऊपर कितने कंटिनेंट्स यानी कि महाद्वीप है, तो दोस्तों जवाब यहां पर आएगा टोटल यहां पर सात महाद्वीप है। पर क्या आप लोगों को पता है कि आज से लगभग चार करोड़ साल पहले ये सारे के सारे जो कॉन्टिनेंट्स थे वो मिलकर के एक लार्ज कॉन्टिनेंट का फॉर्मेशन करते थे। कहने का मतलब ये सातों अलग-अलग नहीं होकर के ये केवल एक ही द्वीप का निर्माण करते थे जिसका नाम था पेंसिया। और हां दोस्तों, अगर कुछ भूवैज्ञानिकों की बातों को सही माना जाए तो दोस्तों फिर से यानी कि आज से लगभग ढाई करोड़ साल बाद में जो अर्थ की टेक्टोनिक प्लेट्स हैं उनमें मूवमेंट की वजह से फिर से ये सातों के सातों जो अलग-अलग महाद्वीप है वो मिलकर के एक बड़े महाद्वीप का निर्माण कर सकते हैं। तो दोस्तों कैसी लगी आप लोगों को ये सारी की सारी इंटरेस्टिंग जानकारियां, कमेंट सेक्शन में लिख करके जरूर से बताइएगा। और हां दोस्तों, इसी तरीके की मजेदार सी इंटरेस्टिंग सी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा। और हां दोस्तों, वीडियो पर लाइक का बटन जरूर से दबाइएगा।